नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर स्वागत है आपके अपने चैनल OneExam.in पर। आज की MCQ की क्लास वापस जो सीरीज़ मैंने स्टार्ट की थी उसमें आ, पहला मार्केटिंग कंसेप्ट मैंने कर दिया था। आज आ, आपकी सीरीज़ का सेकंड है, सेकंड क्लास है मेरी, buying behaviour, customer buying behaviour या कस्टमर बिहेवियर समझ लो, कंज्यूमर बिहेवियर समझ लो या बाइंग बिहेवियर, उनके परचेज करने के बिहेवियर किस पे निर्धारित होते हैं, इसकी क्लास मेरी ऑलरेडी अवेलेबल है और आज उसी के ऊपर MCQ है। जितने भी MCQ मिलते जाएंगे मैं आपके लिए क्लास लेता जाऊंगा, अगर कम पड़े तो और भी MCQ अपन करते जाएंगे। इसको देखिएगा जरूर, लाइक एंड सब्सक्राइब आप बिल्कुल नहीं कर रहे हो उसको करते रहिएगा। आप नीचे सब्सक्राइब भी कीजिएगा चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब तो आप कर रहे हो, उसके साथ लाइक भी कीजिएगा आप वीडियो को, नहीं तो मेरा मोटिवेशन गिर जाएगा और मोटिवेशन गिर गया तो मैं अगला वीडियो नहीं बनाऊंगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं आज पहला पहले क्वेश्चन से, ज़्यादा टाइम खराब नहीं करेंगे अपन, फटाफट फटाफट जितने MCQ की सीरीज निकाल सकते हैं उतनी निकाल के आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए आपको तैयार कर देंगे और पूरा एकदम तूला कैसे तैयार करके भेजते हैं वैसे आपको तैयार करके एग्जाम देने भेजेंगे, जो भी आपका एग्जाम है उसके लिए, ताकि आने वाले एग्जाम में आप अच्छा सा स्कोर कर जाओ और अच्छे नंबर ले आओ। ठीक है, कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए, नंबर आने नहीं आने ये सब ऊपर वाले के ऊपर भरोसा है। अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि भाई एग्जाम देने जा रहा हूँ, उसका सब कुछ ए टू जेड मुझे पता है और मैं उसको अच्छे तरीके से कर सकता हूँ, बस इतना होना चाहिए, बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी तो कर्मों में लिखा हुआ जिसको जो मिलना है वो तो मिल के रहेगा, चाहे अभी मिले चाहे देर से मिले और लेट मिले, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने बाइंग बिहेवियर का आपके सामने कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। An individual who purchase goods and services from the market for his or her end use is called। सीधी सी बात है, कंज्यूमर की डेफिनेशन में कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में भी बता चुका हूं कि कंज्यूमर की डेफिनेशन कौन, जो परचेज करता है गुड्स और सर्विस खुद के यूज के लिए, एंड यूजर जिसे कहा जाता है हमें, वो कौन होगा, वो होगा सर आपका कस्टमर। क्या होगा, अ कस्टमर। ठीक है, अच्छा सर ये पीडीएफ हमें कहाँ मिलेगी, ये वाली पीडीएफ हमें कहाँ मिलेगी, ये पीडीएफ भी तुम्हें मिल जाएगी हमारे ऐप के ऊपर। ऐप के ऊपर मैंने सारे पीडीएफ डाल रखा है और यूट्यूब पे चैनल तो ये क्लासेस तो पूरी फ्री है, उसके अलावा ऐप पे भी ये मैंने जो पीडीएफ है उसको डाल रखा है, तो आप वहां से भी इसको कलेक्ट कर सकते हो और देख सकते हो और खुद प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन आपके सामने, dash is nothing but a willingness of a consumer, consumer की इच्छा, willingness of consumer to purchase product and services as per taste, need और ऑफ कोर्स पॉकेट, यानी आपके पॉकेट के अंदर रहते हुए अपने टेस्ट और नीड्स को देखते हुए कंज्यूमर अपने विलिंगनेस के लिए जो परचेज करे उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है कंज्यूमर इंटरेस्ट कहा जाता है। बिहेवियर मत करके आया ना, उसको बोलता है कस्टमर इंटरेस्ट, कि कस्टमर का इंटरेस्ट किसमें है। इंटरेस्ट कब होगा, जब उसकी टेस्ट और नीड को वो ध्यान में रखेगा और उसके साथ साथ पॉकेट को भी ध्यान में रखते हुए चलेगा, पैसा ज़्यादा नहीं, अब इच्छा तो बहुत ज़्यादा है लेकिन अगर जेब में पैसा ही नहीं तो काम नहीं होगा, तो अपनी उसकी औकात भी होनी चाहिए खरीदने की, ठीक है। चलो ये हुआ सेकंड नंबर क्वेश्चन, ठीक है। ये ध्यान रखना, क्वेश्चन को आपको पढ़ने का स्टाइल, पढ़ने का तरीका हमेशा MCQ का इस तरीके से रखना। आप एक एक लाइन को पढ़ेगा, धीरे से पढ़ेगा, कभी कभार क्या एकदम से नेगेटिव में क्वेश्चन पूछ लेता है और वहां पे आप गलती कर जाते हो, या फिर बहुत सिंपल सी अलग चीज पूछ लेता हो और आप कुछ और सोच लेते हो। इसलिए हमेशा क्वेश्चन को इस तरीके से पढ़िए, एक एक लाइन को। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, थर्ड क्वेश्चन आपके सामने, dash dash is one of the most, ऐसे देखो मैं कैसे पढ़ रहा हूं उसको देखना, मोस्ट बेसिक इन्फ्लुएंस, सबसे बेसिक इन्फ्लुएंस है, बेसिक इन्फ्लुएंस है किस पे, on an individual's needs, wants and behaviour. क्या सबसे बेसिक इन्फ्लुएंस करता है इंडिविजुअल, एक आदमी के नीड्स पे, उसकी चाहत पे, उसकी जरूरत पे और उसके बिहेवियर पे, उसकी बिहेवियर पे कौन सा करता है, तो वो याद रखना वो क्या होगा, कल्चर। वो क्या होगा, कल्चर। कल्चर सीधी सी बात, आपका कल्चर कैसा है, आप किस तरीके से पहनावा, किस तरीके का आपका घर पे बिहेवियर हो, घर का कल्चर किस तरीके से, आपका ट्रेडिशन किस तरीके से, उसके ऊपर बेस करता है कि आप किस तरीके से पहनावा या किस तरीके से आपका टेस्ट होगा, या आपकी नीड और जरूरत उसके अकॉर्डिंग ही चेंज होती रहेगी, ठीक है, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर चौथा आपके सामने है। इस क्वेश्चन नंबर चौथा क्या, in the term of consumer behaviour, culture, social class, reference group influence have been related to purchase and. अब जब कंज्यूमर बिहेवियर की बात करते हैं तो उसके कल्चर, उसके सोशल, उसके रेफरेंस और उसके reference group and influence has been related and purchase of. पहला देखते हैं इकोनॉमिक सिचुएशन, क्या इकोनॉमिक सिचुएशन के ऊपर बेसिस होगा, यहाँ पर रख के देखते हैं एक एक। In the term of consumer culture, social class, अब बात चल रही है यहाँ पे कल्चर की कर रहे हैं, सोशल क्लास की कर रहे हैं और रेफरेंस ग्रुप की कर रहे हैं। यहाँ पे सारी की सारी बात किसकी कर रहे हैं, ये सारी की सारी बात कर रहे हैं एक तरीके से उसकी ग्रुप्स की, कौन से, इनफॉर्मल ग्रुप्स की। किसकी बात कर रहे हैं, इनफॉर्मल ग्रुप्स। इनफॉर्मल ग्रुप्स मतलब या तो कल्चर हो सकता है, इनफॉर्मल फॉर्मल तो है नहीं, सोशल क्लास उसके जो सेम कास्ट के हो, सेम ऑर्गेनाइजेशन, सेम कम्युनिटी के हो, उस तरह की, रेफरेंस ग्रुप्स उसके रेफरेंस ग्रुप्स का हो सकता है। तो यहां पे ध्यान रखिएगा, जब इस तरीके की बात आएगा तो कंज्यूमर रिलेटेड तो किसके ऊपर इन्फ्लुएंस करेगा, ये सारी चीजें एक दो तीन, ये सारी चीज किसके ऊपर इन्फ्लुएंस करेगा, ये उसके परचेज पे इन्फ्लुएंस करेगा, बिल्कुल करेगा सर। परचेज वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा, इन्हीं चीजों पर डिपेंड करेगा। उसके साथ साथ किस पे डिपेंड करेगा, उसके कंजप्शन डिसीजन पे भी तो करेगा। कंजप्शन डिसीजंस का मतलब यानी वो क्या कंज्यूम करे, क्या उस चीज को उपयोग में ले, उसके ऊपर भी तो खाली परचेज करने पर रहेगा कि खुद उपयोग करेगा उसके ऊपर भी करेगा, डिसीजन पे भी इन्फ्लुएंस करेगा, ठीक है। ये पास में ऐसे कुत्ते उत्ते मेरे को बहुत डिस्टर्बेंस करते हैं, ठीक है। चलो पांचवा question, marketing manager should adopt the marketing mix. Marketing manager को मार्केटिंग मिक्स एडॉप्ट करना चाहिए, ठीक है। To dash and Constantly monitor value changes and differences in both domestic and global market. जब डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट के अंदर चेंजेस आएगा and constantly monitor values changes and difference between domestic and global market, यानी मार्केटिंग मैनेजर को इस तरीके के मार्केटिंग मिक्स को एडॉप्ट करना चाहिए जिससे क्या हो डैश और उसके साथ साथ क्या हो, ये डैश को ओपन क्वेश्चन मार्क कर देते हैं, क्या बोलना चाह रहे हैं, सेल्स स्ट्रेटेजी एंड एक एक को रख के देखते हैं, sales strategy and consistently monitor value changes in the domestic and global, एक दूसरा रखते हैं मार्केटिंग कंसेप्ट, तीसरा रखते हैं कल्चर वैल्यूज और चौथा रखते हैं ब्रांड। अब किस चीज से डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट में चेंजेस आएगा और ये डिफरेंस आएगा, किस चीज से आएगा? क्या सेल्स स्ट्रेटेजी से आएगा? नहीं, वो आपके ऑर्गेनाइजेशन तक ही सीमित रहेगी। क्या मार्केटिंग कंसेप्ट? नहीं, वो भी फिर आपके ऑर्गेनाइजेशन तक ही सीमित रहेगा। क्या ब्रांड इमेज, ब्रांड इमेज से भी कोई चेंज आ सकता है? इस तरीके से मार्केटिंग मिक्स को एडॉप्ट करें, मार्केटिंग मिक्स को एडॉप्ट करोगे तो ब्रांड इमेज से डिफरेंस डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट में क्या डिफरेंस आएगा? ब्रांड इमेज से आपकी इमेज गिरेगी तो सब जगह एक तरीके से गिरेगी और उठेगी तो एक तरीके से उठेगी। तो किस चीज पे फोकस करना चाहिए? तो इसका आंसर होता है कल्चरल वैल्यूज के ऊपर। यानी आपके मिक्स में कल्चरल वैल्यू को इतना आप इतना उसको क्या दे दे, वैल्यू दे दे, इतनी उसको कल्चर वैल्यूज को इंपॉर्टेंस दे दे कि उसके साथ साथ क्या हो, क्योंकि कल्चर वैल्यूज के साथ साथ क्या होता है, वैल्यू भी चेंज होती है और डिफरेंस मार्केट जैसे डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट में भी चेंजेस का असर कल्चरल वैल्यूज के ऊपर पड़ती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बीफ इंडिया में बंद है, अगर बीफ बंद है और आप इस बीफ को अपने प्रोडक्ट के साथ आप करते हो तो आपका कल्चर वैल्यूज को आप कहीं ना कहीं गड़बड़ करा रहे हो। कल्चर वैल्यूज को गड़बड़ कराते ऑटोमेटिकली आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई तो होगी होगी, उसके साथ साथ क्या होगी, मतलब कानूनी दाव पेच में भी आप फंस सकते हो, उसके साथ साथ पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी हो जाएगा, उसके साथ साथ आपके साथ क्या होगा, उसके साथ साथ लोग भी आपका विरोध करने लग जाएंगे। तो होगा क्या, आपकी जो वैल्यू है वो तो चेंज होगी and differences in both domestic and global market, दोनों जगह आपके वैल्यूज में चेंजेस आ जाएगी डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट के अंदर, क्योंकि आप वहां के कल्चर वैल्यूज को क्या करो, ये फॉर एग्जाम्पल कहीं बीफ इंपॉर्टेंस है और वहां आप बीफ नहीं चलाते हो या बीफ को आप अगेंस्ट होते हो तो वहां पे भी ये जस्ट रिवर्स भी हो सकता है आपके साथ। तो इस तरीके से एग्जाम्पल है, कोई बुरा मत मानना इस चीज को, ठीक है। छठा, dash is the single factor that best indicate social class. Social class को कौन इंडिकेट करता है, वो है ऑक्यूपेशन। अगर अपन कहीं पे भी जाएंगे तो आप क्या होगे, आप चार्टर अकाउंटेंट हो तो सोशल क्लास में आपकी रेपो बढ़ जाएगी, आप डॉक्टर हो, आप इंजीनियर हो, आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो तो इस तरीके से आपकी रेपो बढ़ जाएगी, आप प्रोफेसर हो तो इस तरीके से रेपो बढ़ जाएगी। तो सोशल क्लास के अंदर सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस क्या करता है, वो है ऑक्यूपेशन। इसका आंसर मैंने नहीं किया था, कल्चर वैल्यूज, ठीक कर दो, ठीक है। चलो सातवां, In term of consumption decision, in term of consumption decisions, middle class consumer prefer, middle class consumer हमेशा ही कंजप्शन डिसीजन किसके ऊपर प्रीफर करता है? आप और मैं मिडिल क्लास लोग हैं और अपन लोग किस पे सबसे ज्यादा करेंगे, जो सबसे ज्यादा महंगा होगा। सीधी सी बात, क्या बात होगी, जो सबसे ज्यादा महंगा होगा। तो what is, एक तो महंगा होगा और सॉरी महंगा क्या, पॉपुलर होगा।
क्या होगा, सबसे ज़्यादा पॉपुलर होगा। कहने का मतलब अपन वही चीज़ खरीदेंगे मिडिल क्लास लोग वाले जो सबसे ज़्यादा क्या होगा, पॉपुलर होगा इन मार्केट। मार्केट में सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ तो अपन बोलेंगे इसको खरीदना है। एप्पल पॉपुलर हुआ अपन को खरीदना है, चाहे अपने औकात से बाहर हो, चाहे कुछ और पॉपुलर हो गया तो अपन उसके पीछे भाग गए। मतलब होगा ना, मैं जो अगर सब मैं मैं करते भागे तो पीछे सारे लोग भी भागने लग जाएंगे। ये मिडिल क्लास लोगों की, ये क्या है, मिडिल क्लास लोगों की एक कैरेक्टरिस्टिक है, एक सिग्निफिकेंस, एक फीचर्स है समझ लो आप मिडिल क्लास लोगों का। जो जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर होंगे वो अपन उसकी तरफ भागने लग जाएंगे। यार एक मिडिल क्लास लोग किस, किस तरीके से, मिडिल क्लास की बात आ गई तो एक छोटी सी बात करते हैं, तो मिडिल क्लास लोग क्या होते हैं, मिडिल क्लास लोग ना तो खुद को गरीब मानते, ना तो खुद को गरीब मानते, ना वो अमीर हो पाते, ना वो अमीर हो पाते, तो रह क्या जाते हैं मिडिल क्लास, इसलिए उनको कहते हैं मिडिल क्लास। वो गरीब होते हुए भी गरीब मानना नहीं चाहते, और अमीर नहीं है लेकिन अमीर बनना चाहते हैं। तो इस तरीके के लोग क्या होते हैं, मिडिल क्लास लोग। ठीक है, कोई दिल पे मत लेना, मैं भी आप जैसे ही हूँ। चलो आठवां question, dash reference to the buying behaviour of the final consumer. Final consumer के बाइंग बिहेवियर को कौन रेफरेंस करता है? जो फाइनल कंज्यूमर है, जो आपका प्रोडक्ट खरीद रहा है, उसके बाइंग बिहेवियर कौन करता है? तो कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर, उसी को तो पढ़ रहे हैं हम। इसके बिहेवियर ही क्या करेगा, buying behaviour of final consumer refer करेगा। कहने का मतलब ये बोलता है, सिर्फ क्वेश्चन को एक ट्रिकी क्वेश्चन बना रखा है इसने, बोला बिहेवियर ऑफ फाइनल कंज्यूमर, जो buying behaviour of final consumer है उसको रेफर कौन करता है? तो कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर ही फाइनल बिहेवियर। आखिर तो कंज्यूमर भी तो क्या हुआ, फाइनल कंज्यूमर ही हुआ, फाइनल कंज्यूमर ही कहलाएगा। तो बस ट्रिकी क्वेश्चन है, पर इसका आंसर ये है। Ninth, dash is individual and household who buy goods and services for personal consumption. इसमें से कौन सा ऐसा है जो इंडिविजुअल और हाउस होल्ड है जो कि क्या करता है, गुड्स और सर्विसेज को परचेज करता है फॉर पर्सनल कंजप्शन? तो कंज्यूमर मार्केट। कंज्यूमर मार्केट एक ऐसा मार्केट है जो क्या करता है, अपने पर्सनल कंजप्शन। क्या टारगेट मार्केट ऐसा करेगा? नहीं, टारगेट मार्केट एक टर्मिनोलॉजी है, जब हम किसी को कहीं एडवर्टीजमेंट करने जाएंगे तो एक मार्केट को टारगेट करते हैं। मार्केट सेगमेंट ऐसा नहीं करेगा, बिजनेस वाले होते हैं मार्केट सेगमेंट, यानी अपनी गुड्स को बेचना है किसके आगे के लिए, आगे कौन, वो कंज्यूमर नहीं होगा। और एथनोग्राफिक मार्केट वो होता है जिस मार्केट में सिमिलरिटी नहीं होती, अलग अलग प्रकार के मार्केट होते हैं। तो इसका आंसर होता है कंज्यूमर मार्केट। कंज्यूमर मार्केट में ही पर्सनल कंजप्शन किया जाता है, जो कंज्यूमर की डेफिनेशन भी है। According to stimulus response model of buying behavior, the place where the consumer process, process marketing stimuli prior to making purchase decision is called, is called, इसको ऐसे रखते हैं, ठीक है, हाँ वापस पढ़ते हैं। According to stimulus response model, ये जो स्टिमुलस रेस्पॉन्स मॉडल है उसके अकॉर्डिंग क्या बोलता है, जो बाइंग बिहेवियर का एक मॉडल है उसके अकॉर्डिंग क्या बोलते हैं, the place where consumer process marketing, consumer क्या होता है, consumers process marketing stimuli prior to making purchase decision is called, is called, इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है कंज्यूमर ब्लैक बॉक्स कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, कंज्यूमर ब्लैक बॉक्स। ये जो कंसेप्ट है, इस कंसेप्ट को अपन मैं अभी यहाँ पे हाथों हाथ ही आपके साथ इसको सॉल्व करता हूं मैं, तो आपको बताता हूं कि स्टिमुलस रेस्पॉन्स मॉडल क्या। जी ये है, ये शायद आपके उसमें नहीं है, नोट्स में भी नहीं है और इसमें है नहीं, ये आ गया तो मैं आपको यहीं पे इसको करते हुए चलता हूँ, ठीक है। स्टिमुलस रेस्पॉन्स मॉडल क्या बोलता है? स्टिमुलस रेस्पॉन्स मॉडल बोलता है कि एक कस्टमर है, एक कंज्यूमर है, उस कंज्यूमर्स के कॉन्शियसनेस में, कॉन्शियसनेस में मतलब उस कंज्यूमर के दिमाग में दो तरीके के इफेक्ट हमेशा ही रहते हैं। क्या क्या? दो तरीके की इफेक्ट हमेशा ही रहते हैं। जब भी वो कोई कंज्यूमर उसका बाइंग बिहेवियर के बारे में बता रहा है, एक मॉडल है जो बाइंग बिहेवियर के बारे में बता रहा है कंज्यूमर के, और बोलता है कंज्यूमर के कॉन्शियस दिमाग के अंदर ये दो चीज हमेशा रहेगी जब भी वो कोई परचेज करने जाएगा। क्या वो रहेगी? एक तो रहेगी आपके मार्केटिंग स्टिमुली और एक रहेगी आपकी एनवायरमेंटल स्टिमुली। स्टिमुली का मतलब क्या हुआ? स्टिमुली को उत्तेजना है कह सकते हो आप इसको, ठीक है, उत्तेजनाएं, ठीक है, ऐसे हिंदी में जो भी है देख लेना आप, ठीक है। तो उसके दिमाग में मार्केटिंग उत्तेजनाएं जो मार्केटिंग को देखो वो होती है, और एक होती है एनवायरमेंटल। मार्केटिंग में तो आपके फोर पी आ गए, फोर पी कौन से कौन से? प्राइस, प्लेस, वो आपका जो था प्रोडक्ट प्रमोशन, ये सारे, ठीक है। और एनवायरमेंटल जो उत्तेजना होगी या स्टिमुली होगी वो क्या होगी? वो होगी इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल और कल्चरल। ये चार चीजें इसके अंदर आ गई, यानी उसको इकोनॉमिकल भी अफेक्ट होगा, वो पॉलिटिकल भी अफेक्ट होगा, वो टेक्नोलॉजी के साथ भी अफेक्ट होगा और कल्चर के साथ भी। यानी इन चीजों को दिमाग में रखेगा रखेगा, साथ में प्राइस, प्रोडक्ट, प्लेस और प्रमोशन ये भी साथ में रखेगा। उसके बाद जब ये सारी चीजें उसके दिमाग में चलेगी उसके बाद वो दूसरी बात करेगा। जब ये दिमाग में कॉन्शियसनेस में चीजें चलती है उसे बोला जाता है, यहाँ पे जो बायर्स मेंटल, ये जो है ना, ये सारी चीजें चलती है, उसको बोलते हैं बायर्स मेंटल प्रोसेस। क्या बोलते हैं? बायर्स मेंटल प्रोसेस। और उसी को बोला जाता है consumers black box. Black box यानी यहाँ पे वो ब्लैक हो जाता है, ब्लैंक हो जाता है एकदम, जब ये सारी चीजें उसकी मिक्स होती है। उसके बाद वो डिसाइड करता है कि उसको कितनी क्वांटिटी में गुड्स खरीदना है या कब खरीदना है, उसका टाइमिंग क्या है गुड्स खरीदने की, ठीक है, कौन सी ब्रांड का खरीदना है उसको गुड्स, ठीक है, कौन सा प्रोडक्ट उसको खरीदना है, ये सब चीज़ें बातें। तो ये सब चीज़ें जब उसकी इकोनॉमिक और मार्केटिंग उत्तेजना उसके दिमाग में जब घुस जाती है तो ब्लैक बॉक्स जिसको बोला जाता है, एक नाम दिया गया है उसको याद रखने का तरीका, वो ब्लैंक हो जाता है जब इतनी सारी चीज़ें उसके दिमाग में आती है तो उसको बोलते हैं बायर्स मेंटल प्रोसेस। तो सवाल भी हमारे सामने क्या है, जो स्टिमुली रेस्पॉन्स मॉडल है, इसके बाद वो रेस्पॉन्स करना स्टार्ट करता है जब ये दोनों चीज़ उसके दिमाग में पूरी तरह से फिट होती है। तो the place where consumer process marketing stimuli, जो सारी उत्तेजना उसके दिमाग में जहां पे प्रोसेस होती है उसे क्या बोलते हैं? Prior to the making purchase decision, purchase decision से जस्ट पहले, तो उसको क्या बोला जाता है? उसको बोलते हैं कंज्यूमर ब्लैक बॉक्स। उसको क्या बोलते हैं? कंज्यूमर ब्लैक बॉक्स या बायर्स मेंटल प्रोसेस, ये वाला। ओके, यहां तक ठीक ठीक है सर। ग्यारहवा आपके सामने, consumer purchase are influence strongly by cultural, personal और Personal and psychological characteristic. जब बात कल्चर की आगी, सोशल की आगी, पर्सनल की आगी, तो साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक भी उसको डिपेंड करता है, उसकी परचेज बिहेवियर की स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस करता है, यानी उसको कब क्या गुड्स परचेज करना है, तो साइकोलॉजिकल भी उसके दिमाग में होता है कि भाई मुझे इस कंपनी की लेनी है तो इस कंपनी की ही लेनी है, ठीक है। Twelfth, relatively permanent and ordered divisions in the society whose members share similar values, interest and behavior are called। अब याद रखना, ऐसी सोसाइटी में जहां पे उसके मेंबर सिमिलर वैल्यूज, एक जैसे वैल्यूज, एक जैसे उनकी इंटरेस्ट होता है, एक जैसे उनका बिहेवियर होता है, उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें सोशल क्लास कहा जाता है। जैसे आपकी सोसाइटी में आप लोग मिलते हैं तो सोशल ग्रुप हो गया, सोशल क्लास कहा जाएगा उनको, ठीक है। A dash consist of acti-, activities people are expected to perform according to the persons according, uh, persons around them। यानी ऐसी, ऐसे, ऐसी कोई शख्सियत होती है उसकी जैसे उसकी एक्टिविटी, जैसे ही वो एक्टिविटी करना चाहते हैं तो उसे क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है role. A role consists of the activities people are expected to perform according to person around them। उनके जैसे लोग हैं उनके रोल निभाना चाहते हैं लोग, तो उसको क्या बोलता है, रोल बोला जाता है, ठीक है। इसको कर लेते हैं। Next 14, the stage, stage through which families might pass as they mature over time is a description of what is called। ऐसा स्टेज जहां पे क्या हो, family might pass their mature over time, family के डिपेंडेंस या फैमिली की मैच्योरिटी पे जिसके ऊपर बेसिस किया जाए, ऐसे स्टेज को क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे फैमिली के नाम से क्या होगा, देखो एडप्शन नहीं हो सकता, लाइफस्टाइल नहीं हो सकता, एक आदमी की खुद की लाइफस्टाइल होती है, फैमिली की नहीं होती, वैल्यूज एंड लाइफस्टाइल भी वो भी खुद की होती है, लेकिन फैमिली लाइफ साइकिल उसको कहा जा सकता है। What is called family life cycle. Okay sir, पंद्रहवा, dash is the action and decision process और people who purchase goods and services for personal consumption. सीधी सी बात है, ऐसा कौन सा एक्शन और डिसीजन से प्रोसेस है जहां पे लोग अपने पर्सनल कंजप्शन के लिए गुड्स को खरीदते हैं, तो उसका हो गया कंज्यूमर बिहेवियर की डेफिनेशन है। ये क्या है, कंज्यूमर बिहेवियर की डेफिनेशन है। सीधी सी बात है, किसी भी वे में तोड़ के देखो आंसर वही निकलना है। ये बोले ऐसा कोई प्रोसेस है, डिसीजन प्रोसेस है जहां पे कंज्यूमर अपने पर्सनल कंजप्शन के लिए खरीदता है, तो कंज्यूमर बिहेवियर एक ऐसा प्रोसेस है जहां पे कंज्यूमर क्या करता है, अपने लिए परचेज, बिहेवियर आते हैं मतलब परचेज की बात कर दी अपन ने, डिसीजन परचेज, गुड्स परचेज करने का डिसीजन ले लिया। और इंटरेस्ट की बात करें यानी उसकी वांट सेटिस्फिकेशन और ये सारी चीज उसकी इंटरेस्ट है, लेकिन अभी तक खरीदा नहीं है। सोलवा, dash are transmitted through the three basic organization, the family, religious organization and educational institute. And in today's society educational institute are playing an increasing increasingly greater role in this regard. ऐसा कौन सा सिस्टम है जहां पे तीन बेसिक ऑर्गेनाइजेशन कार्य करते हैं, फैमिली, रिलीजियस आपकी धार्मिक, पारिवारिक और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। एंड आज के सोसाइटी में एजुकेशनल इंस्टीट्यूट क्या है, सबसे ज्यादा उसमें रोल निभा रहा है, तो वो हो गया कल्चरल वैल्यू। यानी पढ़ाते समय, एजुकेशन करते समय कल्चरल वैल्यू सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो कल्चरल Value are transmitted through the three basic family, religious और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। ये इसकी डेफिनेशन हो गई। Changes in consumers values has been recognized by many business firms that have expanded their emphasis on dash product. यानी जब कंज्यूमर वैल्यूज को चेंज किया जाता है, ऐसे जैसे changes in consumer value has been recognized by many business firm, जब बहुत सारी बिजनेस फर्म इसको रिकॉग्नाइज कर लेती है, that has expanded their emphasis on dash product, किस प्रोडक्ट के ऊपर वो करती है इसको लागू किया जाता है। Firms has been expanded their emphasis, जब वो किसी कस्टमर के वैल्यूज को रिकॉग्नाइज कर जाती है कि भाई उसके वैल्यूज को चेंज हो रहे हैं, कस्टमर के वैल्यूज को चेंज हो रहे हैं, तो वो किसके ऊपर रहेगा, वो अपने प्रोडक्ट में टाइम सेविंग, जब उसको पता ही चल जाता है इसके वैल्यूज चेंज हो गए तो वो टाइम सेविंग भी हो जाएगा और कन्वीनियंस ओरिएंटेड अपने प्रोडक्ट को बना देगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल पहले ऑफलाइन क्लासेस चलती थी, यानी फेस टू फेस क्लासेस थी, ठीक है, फेस क्लासेस थी, ठीक है, अब होगी ऑनलाइन क्लासेस। अब जिसने ये वैल्यूज को चेंज करते, ये जो वैल्यूज आपकी चेंज हुई है इसको समझ लिया पहले ही, तो वो क्या कर लेगा, अपने प्रोडक्ट में भी ऐसे चेंजेस ले आएगा। यानी तो वो चेंजेस ले आएगा तो होगा क्या, होगा कि टाइम सेविंग हो जाएगी और आप जल्दी से जल्दी इसकी तरफ मुड़ जाओगे और कन्वीनियंस ओरिएंटेड हो जाएगा। अगर उस समय जब कोरोना आया है, इस तरीके से आया, ऑनलाइन क्लासेस आपने मार्केट में गए और आपने बोला ऑनलाइन क्लासेस का सेटअप अब लोग करने लगेंगे तो उनको टाइम लग जाएगा दो तीन महीने, लेकिन जब उसने पहले ही सोच लिया किसी बिजनेसमैन ने कि यार ये चेंजेस आने वाला है, तो दो तीन महीने का समय वो पहले ही लगा चुका है। तो अब जब आप उसके पास जाओगे तो फटते के बोलोगे आपके यार मुझको तो अब ऑनलाइन घर बैठ गया तो अब ऑनलाइन पढ़ना पड़ेगा। That time वो बोलेंगे yes we have online classes also, online classes recorded हमारे पास ऑलरेडी है और हम लाइव सेशन भी ले सकते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक तो टाइम भी सेव हो गया और एक कन्वीनियंस ओरिएंटेड प्रोडक्ट भी आपने उस कस्टमर को दे दिया, राइट जी सर। तो आपको ये जो वैल्यूज है इनको समझना पड़ेगा, इनको इनके ऊपर अपना फोकस रखना पड़ेगा, कब कभी चेंज होती रहती है। Understanding consumer buying behaviour is not easy, जो बाइंग बिहेवियर को समझना ईजी नहीं है। The answer is often locked deep within the consumer's head. जो आंसर है इसके कि समझा कैसे जाए, वो लॉक होता है कस्टमर के दिमाग के अंदर। The central question for marketer is, दो मार्केटर के लिए सेंट्रल क्वेश्चन क्या हो जाएगा, मार्केटर का सोचेगा तो इसमें इसमें आंसर टिक कर दिया ना मैंने, हाँ मार्केटर सोचेगा तो उसका सेंट्रल क्वेश्चन क्या होगा, how much money is a consumer willing to spend, क्या मनी के ऊपर डिपेंड करता है उसकी सोच। How does the consumer need the product be offered offered for sale being offered, कि उसको किस तरह से कहाँ पे प्लेस की बात कर रहे हैं अपन, सिर्फ प्लेस पे सोचता है क्या वो। How much a discount और कूपन, क्या ऑफर डिस्काउंट कूपन ऑफर इस पे बेस करता है क्या, यानी प्राइस को देखता है क्या वो। और how do consumer response to various marketing efforts for the companies might use, क्या वो कंपनीज के जितने भी प्रमोशनल, देखा जाए तो प्रमोशनल कंपनी जितनी भी एफर्ट्स कर रही है मार्केटिंग एफर्ट्स, क्या उससे कंज्यूमर बिहेवियर को समझा जा सकता है? तो इसका आंसर होता है डी, यस। कंज्यूमर को समझने के लिए कंज्यूमर बिजनेसमैन को क्या करना पड़ेगा, मार्केटिंग एफर्ट्स करने पड़ेंगे ताकि वो समझ सके कंज्यूमर बिहेवियर, ठीक है। ये या डिस्काउंट डिस्काउंट देने से ये अगर फेल हो गया, कस्टमर को डिस्काउंट चाहिए नहीं तो ये फेल हो जाएगा, और उसको ऑफर क्या चाहिए चाहिए ये नहीं समझेगा। आप पैसा अगर आपने सस्ता कर दिया तो आपको प्रोडक्ट फेल हो जाएगा, राइट। तो आपको मार्केटिंग एफर्ट करने पड़ेंगे ताकि उसके बिहेवियर को समझ सको आप और इस आंसर, ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर ढूंढ सको। 19 dash refers to how an individual perceives a particular message, कि एक इंडिविजुअल पर्टिकुलर मैसेज को परसीव कैसे करता है। तो हमें अगर किसी के मैसेज को समझना है, यानी कोडिंग को डिकोडिंग करना है, अगर किसी की बात को समझना है, कोई कोड में चीज़ है उसको डिकोड करना है, उसको समझना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इंटरप्रिटेशन करना पड़ेगा। जैसे लॉ का इंटरप्रिटेशन होता है, लॉ को समझा जाता है, तोड़ थोड़ी थोड़ी चीज़ों में थोड़े थोड़े पार्ट में उसको तोड़ना है, उसको समझना है। तो ऐसा ही बोलता है कि जो कंज्यूमर इंटरप्रिटेशन, कंज्यूमर को समझने के लिए एक individual perceives a particular message, उसके मैसेज को समझना पड़ेगा, ठीक है। यानी इसके इंटरप्रिटेशन का मतलब हुआ कि एक इंडिविजुअल के पास क्या मैसेज देना चाहता है, वो क्या मैसेज उसके पास है, उसको समझना, इंटरप्रिटेशन करना। Twentieth question, dash has become increasingly importance for developing a marketing strategy in recent year. In recent years के अंदर मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है, और वो कौन है, वो है age group such as teen market, baby boomer and mature market. आज की तारीख में ऐसे हो रहा है, बच्चों के लिए अलग प्रोडक्ट है, अलग ही कंपनियां हैं, जैसे वो फर्स्ट क्राई ये सब अच्छा बूम कर रही है, बेबी बूमर ये फर्स्ट क्राई जो इसमें आ गई, ठीक है। टीन मार्केट में और भी दूसरी कंपनीज है और मैच्योर मार्केट में और भी दूसरी कंपनी है। तो सब क्या कर रहे हैं, एज के हिसाब से इसको बांट रहे हैं, और आज की तारीख में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा पीक पर यही चल रहा है, राइट। तो इस तरीके ये क्वेश्चन है, ट्वेंटी क्वेश्चन मैं आपके लिए लाया था, जैसे जैसे क्वेश्चन मिलेंगे मैं लाता जाऊंगा। और ये बाइंग बिहेवियर के जो क्वेश्चन है इस तरीके के पूछे जाएंगे, यही पूछे जाएंगे क्या सर, इसकी गारंटी नहीं है, इस तरीके से पूछे जाएंगे। और इन इन क्वेश्चन को सॉल्व करने से आपको थोड़ा पता चल जाएगा क्वेश्चन को पूछने के तरीके क्या होते हैं, किस तरीके से घुमाए जाते हैं। तो मैं ऐसे ऐसे क्वेश्चन ढूंढ के ला रहा हूँ जो क्या हो आपको थोड़े से ट्रिकी लगे, थोड़ी सी अलग चीज़ें लगे। ट्वेंटी क्वेश्चन मैंने करा दिया, इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी, वापस ट्राई करना और इसको वापस देखना, नहीं तो वीडियो को वापस देखना, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे जुड़े रहे। Next video next class, hashtag आगे बढ़ता रहेगा अपना। बहुत बहुत धन्यवाद, और प्लीज़ लाइक एंड नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा आपको कैसा लग रहा है वीडियो मेरा, ठीक है। तो थोड़ा मेरा जोश, मेरा बिहेवियर भी समझो आप, ठीक है।